गुडिया रेप मडर मामले में अब CVI ने कोर्ट से इस मामले की मोनिटरिंग बंद करने की गुहार लगाई है कोर्ट में CVI ने इसको लेकर अप्लिकेशन दायर की थी जिस पर आज कोर्ट में सुनवाई हुई जस्टिस संजे करोल और शंदीब सर्मा की खंटपीट ने फिलहाल इस मामले की सुनवाई 9 अगस्त तक टाल दी है इसके अलावा अरोपी पुल्सकर्मियों दवारव भी इस मामले में शब्त पत्तर जो दायर कीए हैं उस पर भी सुनवाई 9 अगस्त तक टाल दी गई है CVI के वकिल ने मांग की थी कि इस एफ़ेड़ को चार्ज स्रिट का हिसाब बनाया जाए जिसको लेकर अब मामले की सुनवाई 9 अगस्त को होगी CVI ने कोर्ट में तरक दिया कि कानून के मताबिक जब किसी मामले में चार्ज स्रिट दाखिल की जाती है तो उसके बाद मॉनिटरिंग नहीं होनी चाहिए जिसको लेकर अप्लिकेशन दायर की थी देखें CVI ने एक अप्लिकेशन हाई कोर्ट में मूव की थी जिसमें हमने ये कहा था कि अब ट्रैल शुरू हो चुका है एक हम एक इस में ट्रैल शुरू हो चुका है अर एक में शुरू हो बाकी है तो जो मॉनिटरिंग है अब हीचोड की भावर में नही है अब हीचोड किसको ख़तम किजा हाई हाई कोर्ट ने यह कहा किस एप्लिकेशन के उपर हम 9 जातनो को बहना है करेंगे पहले आप फिल लो याँ वालों ने फाइल किये थे जो अक्यूस्ट थे और लग्यूस्ट उनके एफटेवर के उपर भी कोट ने यह का है कि हम उसको नौ अगस्त को रखाया कि नौ अगस्त को इसकी सुनवाई की जाए हमारा इसमें यह तर था कि हाई कोट में जब चार्शी फाइल हो जाती है तो कानूनी तोर पे उसकी मॉनिटरिंग नहीं हो सकती यह हमारा तर था हाई कोट ने इसको कंसीडर किया है बाकि फर्दर आर्गुमेंट्स के नौ अगस्त है अभी शुरू होने वाला यह शुरू हुआ नहीं है तो इसके उपर नौ गस्त को सुनवाई होगी है तो एफ़ड़ेविट जो ने हाई कोट में दिये उसके उपर नौ गस्त को सुनवाई होगी शीम्लासी योगरा शेर्मा किरिपुट